नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त POONAM और एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका अपने channel learningneverendswithpoonam में। इतना जोर देके जो मैंने आपको अपना चैनल का नाम बताया ना, LEARNINGNEVERENDSWithPOONAM, वो इसलिए कि मुझे लग रहा है कि कुछ दिनों से मेरे व्यूअर्स जो हैं वो भूल गए हैं कि ये POONAM TOMAR का चैनल है, लर्निंग नेवर एंड्स इसका नाम है। आप लोग मुझे कमेंट्स कर रहे हो, I don't know why. मैं टीचर हूं, मैं आप लोगों को जो भी ज्ञान, जो भी बातें समझाती हूँ वो इसलिए क्योंकि आप मेरी बातें सुनते हो, आप मेरी इस कम्युनिटी से जुड़े हुए हो, है ना। तभी तो मैं आपको कोई चीज, कोई सजेशंस, कुछ भी बातें जो बोलती हूँ आप सुनते हो, तब मेरी वीडियो को देखते हो, इसलिए मैं आप लोगों को देती हूँ। जिन लोगों को मतलब नहीं है, पूरे यूट्यूब पर हजारों लाखों लोग हैं जो नहीं सुनते, जो नहीं समझते, जिन तक शायद मेरी वीडियो पहुंचती हो, नहीं पहुंचती हो, सबके लिए मैं कैसे रिस्पॉन्सिबल हो सकती हूँ ये बताइए। आप लोगों ने मुझसे बात करी payalzone के बारे में कि मैम वो इस तरीके से अपने चैनल के साथ कर रही हैं, हमारा भी नया नया चैनल है, टीचिंग चैनल है, आप टीचिंग चैनल्स के लिए टिप्स शेयर करते हो तो क्या हम भी वैसा कर सकते हैं, हमारे चैनल की भी बहुत अच्छी ग्रोथ होगी। तो जस्ट because आप लोग जब इतने ज्यादा नेगेटिव होकर परेशान हो रहे थे तो मैंने आप लोगों के लिए वीडियो शूट करी, आप लोगों को मेरी बात समझ में भी आई। बट अब ये क्या है, ऐसे कमेंट्स मुझे रिसीव हो रहे हैं कि आप लड़कियों की वजह से ऐसे होता है। आप भाई, एक लड़की अगर कुछ कर रही है और गलत और सही कर रही है, वो क्या नहीं कर रही है उसे जज करने वाली मैं बिल्कुल भी नहीं हूं। ये मेरी परसेप्शन है ही नहीं कि वो व्यक्ति क्या कर रहा है, उसका चैनल, उसकी जुबान, उसका बोलने का तरीका, उसके थॉट प्रोसेस, उसके आइडियाज, भाई मैं कैसे रिस्पॉन्सिबल हो गई? और पूरी लड़कियों को गाली दे रहे हो आप, सारी लड़कियों को गाली दे रहे हो। मतलब ऐसा हो गया कि मुझे जबरदस्ती यूट्यूब पे payalzone सर्च करके देखना पड़ रहा है कि आज उसने क्या डाल दिया जो आप लोग मुझे कमेंट कर रहे हो। और मुझे कमेंट करने का कौन सा लॉजिक बनता है ये बताइए। मैं कोई उनकी टीचर थोड़ी ना हूँ, पायल की टीचर हूं मैं, नहीं ना। और पायल और मेरा फेस कोई रिजेंबल नहीं करता, हम लोग कहीं से कहीं तक मैच ही नहीं करते, मतलब कोई लेवल नहीं है। वो इतनी छोटी है अभी मेरे से, एज में भी इतनी छोटी है, तो किस तरीके से आप लोग को रिलेट कर रहे हो। और चैनल पे भी कुछ वीडियो शायद कॉमन मिल जाए, स्टार्टिंग में जो उन्होंने टीचिंग कम्युनिटी की वीडियोस थी, चैनल की कैटेगरी भी अलग है, स्टिल आप लोग मुझे उसकी कंप्लेन कर रहे हो। ना वो मेरी रिश्तेदार है, ना वो मेरी छोटी बहन है, ना बड़ी बहन है, कुछ भी तो नहीं है यार, मैं उसे जानती तक भी नहीं हूँ, मैंने उससे आज तक बात भी नहीं की है, तो मैं उसे क्यों समझाऊं, क्यों उसे अपना ज्ञान दूं, क्यों उसे कुछ बोलूं। आप लोग मुझे टेलीग्राम पे फॉलो करते हो, इंस्टाग्राम पे करते हो, फेसबुक पेज पे हो, जिसे जो प्रॉब्लम होती है वो वहां पूछता है और मैं पूरी कोशिश करती हूँ, देर सवेर हो जाती है कि उनके रिप्लाई करूं, क्योंकि आप पूछते हो। भाई वो बंदी अपने हिसाब से अपना जो भी कर रही है ना, आपको लोड लेने की जरूरत है और मुझे तो बिल्कुल भी नहीं है। मुझे ये दूसरी वीडियो बनानी पड़ रही है इसलिए कि मुझे ऐसे देखने को लगता है कि कभी इन लोगों को ये तो नहीं लगता कि मेरा चैनल है। भाई मेरा चैनल नहीं है, शक्ल भी तो बिल्कुल अलग है, आप कैसे डिफाइन कर रहे हो। और प्लीज ये चीज सबसे ज्यादा गलत लग रही है मुझे मेरे व्यूअर्स की, जो आप किसी को गाली दे रहे हो।
किसी भी लड़की के मान सम्मान को ठेस पहुंचा रहे हो, चाहे उसके कमेंट सेक्शन में चाहे मेरे कमेंट सेक्शन में, किसी भी लड़की के खिलाफ या किसी भी व्यक्ति, नॉट ओनली लड़की यार, किसी के भी खिलाफ इस तरीके से आपत्तिजनक जो भी शब्द बोल रहे हो, टैगलाइन, तो वो निषेध है। प्लीज इस तरीके की बातें जो है वो मत करिए, ये आपकी वैल्यू जो है उस पर क्वेश्चन मार्क लगा देता है, ठीक। जो जैसा कर रहा है और क्या कर रही है, बोल रही है, अगर उसे व्यूज मिल रहे हैं उस पर, तो आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है भाई, आप भी कर लो। अगर आप टीचर नहीं हैं और आप भी अपने चैनल के साथ ऐसे खिलवाड़ करना चाहते हो, शॉर्ट टर्म खिलवाड़, तो आपकी मर्जी है, आप कर लीजिए, किसी ने रोका, आप बंधे हुए थोड़े ना हो। मुझे कमेंट करके क्या फायदा हो जाएगा, मेरे पास तो ऑलरेडी इतना सारा कंटेंट होता है कि मैं सोचती हूँ एक दिन में छह वीडियो डालूं अलग अलग लोगों को सेटिस्फाई करने के लिए, उनके सुझाव, उनके क्वेश्चंस को लेकर, तो वो भी कम पड़ जाएंगे, ठीक है। तो उतना टाइम मेरे पास भी नहीं होता। तो प्लीज हाथ जोड़ के आप लोगों से निवेदन कर रही हूँ, ये payal zone नहीं, ये learning never ends with Poonam है। अगर आपको उनसे कोई भी प्रॉब्लम है उनके कमेंट सेक्शन में कहिए। हाँ ये भी था, मैंने बोला कि आप उनके कमेंट सेक्शन में जाके कहिए जो कह रहे हो, भाई मेरे को कहने से क्या फायदा बताइए। और मैंने उससे पहले आज तक नाम नहीं लिया उस बंदी का कभी अपने चैनल पे। आप लोगों ने जब आप लोग डिस्ट्रैक्ट हो रहे थे तब मैंने वीडियो शूट करी, ठीक, तब उसके बावजूद वो पहले वाले कमेंट्स और उसके बाद वाले कमेंट और लेटेस्ट वीडियोस वाले जो कमेंट है डिलीट करने पड़ते हैं मुझे कि भाई मेरे कमेंट सेक्शन में इस तरीके का रायता ना फैले। तो आप लोग कह रहे हैं कि वो कमेंट्स ऑफ रखती हैं, तो ये मेरी प्रॉब्लम थोड़ी ना कि वो कमेंट ऑफ रखती है, उसको कहीं और मिल जाएगी आपको दूसरे दूसरे पोर्टल्स पे, वहां जाके बोल दो। और क्या जरूरत है बोलने की, मत बोलिए। अगर आपको पसंद नहीं आ रही तो आप उसके नोटिफिकेशन ऑफ कर दो, उसकी चैनल जो है वो अनसब्सक्राइब कर दो, तो नहीं परेशान करेगी। जबरदस्ती थोड़ा ना घुस जाती है वो आपके उस पर आके आपके फोन में से बोलना शुरू कर देती है। आप लोग देखते हैं उसकी वीडियो तभी तो दिखती है ना, ऐसे थोड़ा ना कोई आप घुस जाएगा कि आप learning never ends with Poonam जो है हम इसे नहीं देखेंगे, ठीक है। और हम आपने डिसाइड कर लिया, बट नहीं, कोई भी वीडियो आई सबसे पहले आपने देखनी शुरू कर दी, तो ये किसकी प्रॉब्लम हुई, आपकी प्रॉब्लम हुई ना। आप अपनी लाइफ में ये चीजें अप्लाई क्यों नहीं करते कि जो इंसान आपको प्रॉब्लम दे रहा है उससे कट जाइए, अगर आप कट सकते हैं तो, अदरवाइज फिर एडजस्ट कर लीजिए। अगर वो बंदी आपको पसंद है, उसका बोलना आपको पसंद है, मेरा बोलना आपको पसंद है, तो सुनते रहिए ना हमें, फिर आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है। बट प्लीज मेरे कमेंट सेक्शन में इस तरीके का रायता मत फैलाइए। मैं अलग पर्सनैलिटी हूँ भाई, वो बंदी जो है वो अलग पर्सनैलिटी। अगर आपको शिक्षा जगत की कोई जानकारी लेनी है तो आप बेझिझक होकर यहाँ पे जो है कमेंट मेरे लिए छोड़ सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ कि अब आप लोग परेशान नहीं होंगे इस तरीके की प्रतिक्रियाओं को लेकर और इन फिजूल चीजों पे अपना समय ना नष्ट करें, क्योंकि कहीं ना कहीं क्वालिफाइड और एजुकेशन वाले लोग जो है वो मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं। तो प्लीज अपना समय जो है वो व्यतीत करिए बच्चों के लिए अच्छा कंटेंट ढूंढने में, अच्छी चीजें खुद सीखने में, जिससे कि आप अपने स्टूडेंट्स को सिखा सके। इन चीजों में जो है अपना समय खपाइए, क्योंकि आपको नौकरी पानी है सरकारी, अगर है ऑलरेडी तो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन देने के लिए उन्हें मेहनत करिए। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए शायद पता नहीं हेल्पफुल तो मुझे नहीं पता, बट आप लोगों को मेरी बात जरूर समझ में आई होगी जो मैं आपको समझाने का प्रयास कर रही हूँ। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो कर देना, लाइक कर देना, मतलब मर्जी आप लोग भी जो कर रहे हैं कर रहे ना। अभी तक अगर आप इस टीचिंग कम्युनिटी से नहीं जुड़े हो तो भाई ये मैं जरूर कह सकती हूँ कि उससे जुड़ जाना, ये आपकी मर्जी है कि क्या सोच के क्या नहीं सोच के आप चैनल को सब्सक्राइब करो, बट सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना। और क्या करना होता है, नोटिफिकेशन बेल ना है, पता है आप लोगों को, हाँ सब्सक्राइब के बगल में जो नोटिफिकेशन बेल है वो दबा देना, कि तभी आपको मेरी सारी लेटेस्ट वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिलेगी। राम राम।